आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, हमारे पास क्वेश्चन है if the volume of the parallelepiped formed by the vectors a cross b, b cross c and c cross a is 36 cubic units, then the volume of the tetrahedron formed by the vectors a plus b, b plus c and c plus a is equal to. तो हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है कि एक parallelepiped है जिसके तीनों साइड्स जो है वो है a cross b, b cross c और c cross a, और इन तीनों साइड्स के जो vectors है उनसे जो वॉल्यूम फॉर्म हो रहा है वो है 36 cubic units. ठीक है, और वैसे ही एक tetrahedron हमें गिवन है जिसके तीनों जो साइड्स के vectors है वो है a plus b, b plus c, c plus a। तो हमें इस tetrahedron का वॉल्यूम फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम एक चीज देखते हैं, अगर हमें कहा जाए scalar triple product of a cross b, b cross c और c cross a, ये अगर हमें निकालना हो तो ये आता है scalar triple product of a b c का होल स्क्वायर। ये एक प्रॉपर्टी होती है कि a cross b, b cross c और c cross a, a है, तो ये तीनों vectors का अगर हम स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लेते हैं यानी box of these three vectors, वो आता है scalar triple product of A B C के होल स्क्वायर के इक्वल। ठीक है, तो ये आ गया हमारे पास। और वैसे ही अगर हम लिखते हैं scalar triple product of a plus b, b plus c and c plus a, तो ये तीन vectors अगर हमें गिवन हो और इन तीनों vectors का स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लिखे हम, तो ये आता है 2 times box of A B C vectors, यानी 2 times scalar triple product of A B and C vector. ठीक है, तो ये दो हमारे पास प्रॉपर्टी होती है। तो अब अगर हम parallelepiped का वॉल्यूम देखें तो parallelepiped के वॉल्यूम के लिए हम क्या लिखेंगे, अगर हमारे पास तीन vectors गिवन हो, वेक्टर P, वेक्टर Q और वेक्टर R, और इन तीनों से हम एक parallelepiped फॉर्म कर रहे हैं, तो जो parallelepiped का वॉल्यूम आएगा वो आएगा हमारे पास box of vector P, vector Q and vector R, यानी कि scalar triple product of vector P, Q and R। ठीक है, तो हमारे पास क्वेश्चन में जो तीनों vectors गिवन है जिससे parallelepiped फॉर्म हो रहा है वो तीनों vectors क्या है, वो है ए क्रॉस बी, फिर बी क्रॉस सी और है सी क्रॉस ए। तो इन तीनों vectors से एक parallelepiped फॉर्म हो रहा है। तो हमने देखा कि वॉल्यूम ऑफ parallelepiped क्या आता है, वो आता है box of the three vectors. तो यहाँ पे तीन vectors हमें ये गिवन है, तो इन तीनों का हम बॉक्स ले लेंगे, यानी कि स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट ले लेंगे। तो हमने देखा था कि A cross B, B cross C और C cross A का स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट जो है वो किसके इक्वल आता है, वो आता है box of A B C के स्क्वायर के equal, A vector, B vector और C vector के स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट के स्क्वायर के इक्वल। और वॉल्यूम कितना गिवन है parallelepiped का, वो हमें गिवन है 36 cubic units.
तो यहाँ पे हमारे पास आ गया कि scalar scalar triple product of A B C whole square is equals to thirty six ठीक है? तो यहाँ पे आ गया scalar triple product of vector A B and C whole square is equals to six square क्योंकि थर्टी सिक्स को हम सिक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे दोनों में पावर सेम है तो हम बेस कंपेयर कर लेंगे। तो हमारे पास आ गया कि वेक्टर ए वेक्टर बी और वेक्टर सी का जो स्केलर स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, वो हमारे पास सिक्स के इक्वल आ गया। तो ये हमारे पास कंडीशन आ गई। अब हम tetrahedron का वॉल्यूम का फॉर्मूला भी देखते हैं। तो tetrahedron अगर हमें गिवन हो और हमें पूछा जाए कि उसका वॉल्यूम क्या है तो सबसे पहले हम उसकी साइड्स देखते हैं। तो अगर हमारे पास पी क्यू आर ये तीन vectors गिवन हो जिससे हम tetrahedron फॉर्म कर रहे हैं तो tetrahedron का जो वॉल्यूम बनता है इन तीनों पर्टिकुलर साइड से, वो आता है पी क्यू आर का scalar triple product divide by six ये आता है हमारे पास tetrahedron का वॉल्यूम ठीक है? तो हमारे पास tetrahedron की साइड्स क्या गिवन है? वो है A plus B B plus C और सी प्लस ए ये तीन वेक्टर से tetrahedron फॉर्म हो रहा है और हमें चाहिए कि इसका वॉल्यूम कितना होगा। तो पी क्यू आर तीनों जो साइड्स है tetrahedron की, उनका स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लेते हैं हम और उसको डिवाइड बाय सिक्स करते हैं। तो यहाँ पे tetrahedron की जो तीनों साइड्स है वो है A plus B B plus C C plus A तो हम इनका स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट लेंगे और सिक्स से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ से हमारे पास वॉल्यूम आ जाएगा tetrahedron का, ठीक है? अब ये जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है A plus B B plus C C plus A ये किसके इक्वल होगा? ये है two times box of A B C के इक्वल जो जैसा कि हमने ऊपर देखा भी था कि ये वाला जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, ये two times scalar triple product of A B and C vector के इक्वल आने वाला है, ठीक है? और डिवाइड में सिक्स है। और अभी हमने देखा कि scalar triple product of A B C जो है वो सिक्स के इक्वल है तो यहाँ पे हम सिक्स पुट कर देंगे तो ये बन गया two into six divide by six तो ये सिक्स से सिक्स कैंसिल हो गया। तो जो tetrahedron का वॉल्यूम है वॉल्यूम ऑफ़ tetrahedron वो कितना आ गया? वॉल्यूम ऑफ़ tetrahedron आ गया हमारे पास टू cubic units तो ये tetrahedron का वॉल्यूम हो गया। ठीक है, अभी हमें कौन सा ऑप्शन में गिवन है? ये हमें गिवन है सी ऑप्शन में तो सी ऑप्शन हमारे पास करेक्ट आंसर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।